चीक है तो यह हम जान गहते हैं about search console यह भी देख लिया था हम लोगे ना How to use google search console for SEO यह भी हमने देख लिया था What will learn about google search console इसमें क्या क्या हम सीखते हैं रिपोर्ट कैसे क्या क्या बनती है यह सब देख लेते हैं एक बार overview होता है हमारे पास URL inspection होता है performance index enhancements security and manual action agency tools and reports links यह हमारे पास option होते हैं एक बार हम live में जाके देख लेते हैं जो इसमें लिखा हुआ यह स्क्रीन अपनों को दिख रहे है ना क्या चीजें हैं यह सारी चीजें देखो जो अभी रेसंटली यह जो चेंज हुआ हमारा पहले Google webmaster था इसमें तो पहले जो Google webmaster था उसका जो इंटरफेस था कुछ इस टाइप से था ठीक है अब ठीक है तो पहले जब यह स्टार्टी में आया था बीटा वर्जन था यहां पर एक option आता था हमारा पास try the new search console तो यहां से हम क्लिक करके नए वाले पर चले जाते थे अब जो यह option हटा दिया है कि अब सिर्फ new पर ही काम करते हैं जो old वाला वर्जन है वो अब नहीं आता ठीक है तो new look यह है इसका जो अब आप live में देख रहे थे ना हमने देखा थे यह तो इसका ऐसा and enhancements ठीक है यहां से हम live में जाकर देखेंगे तो हम यही तीन चीजें दिखाए देंगी अब यहां पर हमने overview में क्लिक करके रखा हुआ है तो यहां पर यह देखो में performance दिखा रहा है कि जो हमारी website है वो search पर कैसे perform कर रही है ठीक है इसको भी describe करेंगे हम नीचे जो है यहा पर सारे चीजें देखेंगे क्या है यह ठीक है इसके बाद coverage मतलब कोई errors वगरा है अगर site में किसी page में कहीं भी कोई error है तो यहां पर दिखा देगा इस पर ठीक है enhancement में यह सारी चीजें जो इसमें है core web vitals mobile usability site link search यह सारी चीजें इसमें दिखा देगा ठीक है तो overview में हमें तीन चीजें देखनों को मिलेंगे performance coverage and enhancement ठीक है second option जो हमारा है URL inspection इसमें हम गया करते हैं कोई भी जैसे हमारे website का जो भी page है तो उसको हम inspect करते हैं यहां से इसमें क्लिक करेंगे तो यह सीजे हमें यहां पर highlight कर देगा search bar यहां पर हमें दिख रहा है यहां पर highlight करेगा यहां पर हम अपना URL डालके enter करेंगे तो यह हमें एक तो indexing option देगा और अगर चेक करना है URL तो वहां पर हम live चेक कर सकते हैं ठीक है यह तो हम यह तो हम यह तीन चीजें हमें और भी मिल जाएंगी इसके मतलब इसके बाद हम detail में यह तीनों चीजें भी पढ़ेंगे नीचे तो यहाँ पर question है हमारा what is the URL inspection tool the URL inspection tool might be one of my favorite because you get to see how Google review your website Google views your website अब की website को Google कैसे मतलब देख रहा है cash indexing, caching यह सारी चीजें वहाँ पर दिख जाती है तो मतलब mainly हम लोग क्या use करते हैं Google inspection tool का mainly हम use करते हैं इसी वजए से यह थोड़ा सा important है हमारे लिए ठीक है तो if you published a new blog post or redesigned a webpage you can use this URL inspection tool to submit the URL to signal to Google to crawl that page ठीक है जो आप लोगो को मैंने बता दिया पहले ही कि अगर आपकी कोई नई website है अगर आपकी नई website बनाई है आप लोग मूट कर लिजे प्लीज ठीक है तो उसको हम जाके Google Search Console में शम्मिट कराते हैं to be indexed मतलब index होने के लिए ठीक है तो it's similar to the fetch as Google tool in the old GSC Google Search Console जो हमारा सबसे पहले था एक fetch as Google ऐसे करके टूल दिया हुआ था उसमें क्या था हमारा कि हम किसी भी मतलब अगर हमने उसको जिस website को verify कर रखा है उसके सारे URL तो करवा ही सकते हैं लेकिन अधर कोई website page है या फिर कोई हमने कोई भी ब्लॉग डाला है तो उसको directly हम fetch as Google करके एक option था पहले starting में जो कि वो अलग से चलता था उसको हम directly बिना login किये ही open करते थे उस URL को और वहां से हम कोई भी नए ब्लॉग कुछ भी डालते थे तो वो सीधे को जो है सिर्फ fetch करवा पाएंगे या फिर inspect करवा पाएंगे और जो है हम other किसी website के pages के URL हम उसमें नहीं करवा पाएंगे index ठीक है तो यह चीजे improve करी हैं Google ने if you click fetch you will see the HTTP response that Google is receiving इसके बाद जो जैसे हमने कल fetch करवाया था inspect URL करवा कि आपको लोगों को देखा था न उसमें थोड़ा time लगता था ठीक है तो इसमें बहुत सारी चीजें दिखाएंगा हमें आगे वह हम आज आपको पूरा चीजें दिखाएंगे क्या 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 दिखाता है ठीक है अब next नहीं के how do I use the URL inspection tool fetch as Google tool मतलब पहले जो नाम था इसका fetch as Google tool था अब जो इसका नया नाम दे दिया गया है वो URL inspection tool दे दिया गया ठीक है तो इसमें आप लोग कन्फ्यूज मत हो ना To use the new URL inspection tool add your URL to the top search bar in new google search console here वही जो हमने आपको करके दिखा चीज़ गया है यह सब Other users for fetch as Google First हमारा update on old webpage मतलब कोई भी जैसे web page है हमारा जैसे हमने उसको update किया है तो उसको मतलब update करने के लिए Google में कि नया data हमारा Soho indexing में caching में सारी चीज़ें जैसे आपने content add किया है किसी web page पे नया content अभी डाला हुआ है add किया उसमें तो आप जो है उसको features Google करवाएंगे मतलब कि inspect URL करवाएंगे तो वो जो है अपकी नई indexing और caching दिखाएगा ठीक है Second के launch a new section of your website अगर आपने कोई नया section add किया है सेम चीज़ यह भी है नया section add किया है कोई नया page अपना add किया है website पे updated robots.txt file देखो इसमें हम लोग क्या करते हैं robot.txt को भी इसमें उसका URL होता है इसमें हम लोग add करते हैं तो अगर आपने robot.txt file में कुछ change किया है अप लोग को याद होगा robots.txt file हम क्यों बनाते हैं अगर नहीं आद होगा तो अभी robot.txt अभी आपको एक class में बताया जाएगा इसका पूरा detail में क्या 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 करते हैं कैसे कैसे code हम add करते हैं इसमें हमने आपको robots.txt टाइग बताया था उसमें सिर्फ no index, no follow या फिर index, follow यह सब चीजें बताया थी तो अभी robots.txt बताया जाएगा यह दोनों similar ही हैं लेकिन उसका जो हम लोग अलग अलग पेज पे जो टैग होता है हमारा अलग अलग पेज पे यूज करते हैं इसको हम एक फाइल जो है रूट में डालते हैं robots.txt और इसी में हम सारे पेज़ को mention करते हैं कि किसको हमें index करवाना है किसको नहीं करवाना है ठीक है इसके बाद क्या है implemented canonical tag अगर हमने कोई canonical tag जो है implement किया है किसी web page पे अपने canonical tag जैसे कि हमने आपको कल भी बताया था कि जैसे duplicate page दो आ रहे हैं तो हमें जो हमारा main page है वो URL हम दोनों पे use करेंगे ताकि हमारा duplication ना हो spamming ना हो ठीक है फिर दरा transition from HTTP to HTTPS अगर हमने हमारी पहले हमने website domain purchase किया था और उसमें हमने SSL install नहीं किया हुआ था तो हमारा HTTP से open होता है वो अगर इसके बाद हमने बाद में SSL उसमें install कर दिया है तो इसके बाद वो हमारा URL होगा वो HTTPS से open होगा ठीक है तो हमें क्या करना होता है कि उसको फिर से हमें webmaster में जाके Google Search Console में inspect URL करना पढ़ेगा ठीक है इसके बाद आते है performance में performance में क्या के चीज़े होती है यह हम एक बार देख लेते हैं जो हमने अभी आपको बताया URL inspection के जितने भी हमारे वरक था वो हमने बता दिया अगर करवाएंगे दुबारा से तो यह हमारा देखो देखो उस दिन हमने इसको अगर आप class में रहे होंगे तो उस दिन देख रहे होंगे कि यहां पर दिखा रहा था कि URL is not on Google ठीक है आज हमने इसको करवाया तो यह बता रहा है कि URL is on Google अब जो है यह हमारा इंडेक्स हो गया है ठीक है गूगल पर तभी हमको जाद 2-3 जितने 2-3 दिन हुए होगे मुश्किल से हो सब्सक्राइब कि एक दिन में ही हो गया हो या फिर आदे गंटे बाद ही हो गया हो या फिर हमने इसके meta title या फिर डिस्क्रिप्शन में कुछ चेंज किया हो meta tags मतलब overall meta tags कुछ भी change किया हो तो हम यहां से इसको फिर से request indexing करेंगे यहां से तो यहां से जैसे request indexing हम कर देंगे तो यह दुबारा से फिर से index हो जाएगा कर दो करता है कि मतलब कभी कभी होता है कि आदे घंटे में हो सकता है कि इंडेक्स हो जाएगा ठीक है कभी कभी हो सकता है कि तो करण जो के सब्सक्राइब कर दो कि सब्सक्राइब थेero यह जिम्गेट नहीं क्यों कि 7 pense से फोरा डाव्ड़्राजए हो तो यह हमारा भी इसको हम request indexing किया हुआ है तो फिर से हमारा यह request पहुंच जाएगी फिर इसको जो है हो जाकता है यह आधे गंटे में फिर से index हो जाए दुबारा से यह हमारा security पूछता है इसको हम ठीक है यह पहले से indexed है दो दुबारा क्योंकि यह request ऐसे आपको बताने के लिए किया है ठीक है अब देखो यहां से हम देखें देखो view crawl page यहां पर क्लिक करेंगे तो देखो यहां पर हमारा इसका जितना भी coding होगी इस page की वह यहां पर show हो जाएगी फिर next में second में दिखा रहा है screenshot तो उसका एक जो कैसे हमारा एक image की तरह दिखेंगा यहां पर screenshot देखेंगा उसका यहां पर अभी यह तब दिखेंगे जब हम test live URL करेंगे जो यहां पर option आता ना यह test live URL यहां पर जब हम क्लिक करेंगे तो यहां पर हमारा जो website का एक image दिख जाएगी जो हमारा front से दिखता है वो दिखेंगा more info में जाएगी तो यहां पर दिखाएगा content type text stml sttp response 200 ok page resource 39144 couldn't be loaded ठीक है यह सारी चीज़े हमें दिखाएगा तो हमें जो है यहां से एक बार test live URL करके हम आपको दिखा देते हैं कि इसके बाद screenshot इसमें कैसे दिखेगा जैसे यह हमारा home page है इसका मारलू हम यहां site में open कर लेंगे इसका home page open कर लेते हैं तो अभी हमें front में ऐसे दिख रहा है ठीक है तो इसका screenshot हमें वहां पर show हो जाएगा इसमें दो या तीन मेंट लगता है जैसे हम request indexing करते हैं तो इसमें एक या दो मेंट लगता है वैसे ही जब हम test live URL करते हैं तो इसमें भी हमारा दो या तीन मेंट लग जाता है इसको process होने में ठीक है तो आप थोड़ा सा wait करना पड़ाएगा आपको फिर इसके बाद यह so हो जाएगा तो यह हमारा सारा जो है URL inspection का work है हमारा यह इतनी चीज़ें यहां पर सारी चीज़ें so होती है अगर जैसे कोई यह देखो यह जो है ऐसे जो है अभी screenshot ऐसे आ रहा है इसका mobile वर्जान भी आ रहा है इसका ठीक है अब आ रही है तो यह देखो अभी हमने live URL test किया है तो इसमें यह problem दिखा रहा है इसमें mobile usability वैसे इसको हम पहले करवा चुके हैं तो जब हमने पहले करवाय था तो यहां पर अभी जब हमने इसको inspect के लिए enter किया था तो वहां पर नहीं सो हो रहा था लेकिन अभी यह सो हो रहा है कभी कभी क्या होता है चीजें थोड़ी सी change जाती है अब जैसे इसको हमने देखा था जब इसका हमने आपको दिखाया था mobile inspect करेंगे यहां से right click करके तो देखो mobile view जो है इसका proper देख रहा है तो इसका मतलब यह जो website हमारी है वो mobile friendly है अगर आप mobile में website को open करेंगे तो हमें proper चीजें देखेंगे अगर यह mobile friendly नहीं होती तो इसका जो यह जो दिख रहा है या फिर जो भी content हो यह आदा जो है hide हो जाता side में ठीक है क्योंकि यह जो phone number है यह email ID है जो हम web पे देखते हैं तो हमें यह पूरा एक row में दिखाई देता है तो अगर जो है यह हमारा mobile friendly नहीं होता तो यह email ID और यह जो नीचे partner portal का यह जो link दिया हुआ है यह सारा यहाँ पे hide हो जाता side में तो इसलिए यह हमारा mobile friendly तो है लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि coding में कभी-कभी loading में problem हो जाती है तो इसलिए से कभी-कभी इसको live test करने में हमारा नहीं दिखाता है यहाँ पे चीक है तो अभी यह जो है page is not mobile friendly यहाँ पर सो हो रहा है ठीक है तो इसमें आपको इंटेंसर लेनी की बात नहीं है अपने हमने यह mobile friendly कर रखा है तो इसमें जब जो है वो फिर से index करेगा करेगा तो वो चीजें ठीक हो जाएंगी ठीक है ठीक है इसके बाद हम आगे और देख लेते हैं और क्या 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 है performance में आते हैं तो क्या है हमारा search results search results में क्या क्या हमें होगा queries, pages, countries, devices, search type, search appearance यह सारी चीजें हमें दिखेंगी search results में performance के अंदर जाएंगे तो search results में क्या देखेंगे queries मतलब कि लोग क्या-क्या query डालते हैं search करते हैं Google पे तो जिसे कि हमारी website कहीं भी मतलब searches में आती है, ठीक है? Pages में क्या होगा? हमारी कौन-कौन से pages जो है search में आते हैं? कंट्री में किस-कंट्री से जो है search करने पे हमारी website search में आह रही है, devices में किस डिवाइस से सर्च करने पर हमारी जो है वेबसाइट जो है सर्च में आ रही है सर्च टाइप किस टाइप से सर्च करने पर आ रही है यह सारी चीजे हम जो है इसमें देखेंगे तो एक बार सर्च रिजल्ट यह हमें आपको लाइब दिखा देते हैं यहां पर जाकर अप तो यहां पर सर्च इर्ट्स यहां पर देखो हमें चार चीज़न दिखा रहा है एक तो टोटल क्लिक्स कैसे दिखा रहा है जैसे हमने मानलो की यहां पर आपको क्लियर कर देता हैं बिल्कुल सारी चीज़न यहां पर हमने Google open कर लिया यहां पर हमने clear word search गिया जो है 10 मिनट बाद हमारा यह end हो जाएगा तो आप उसी same link से join हो जाएगा ठीक है notification आगया मेरे पास तो जैसे हमने clear word search किया है तो यहां पर जो है अब हमने यह keyword search किया है ठीक है तो Google search console में यह keyword हमें show हो जाएगा कहां पर show होगा जैसे यह queries है न queries यहां पर देखो यह clear word आ रहा है तो मतलब clear word search करने पर हमारी site अब हमने इस पर मारलो click कर दिया यहां पर अगर हमने click कर दिया तो यहां पर जो है यह queries में clear word आ जाएगा एक बार और जैसे हमने अभी किया है उसका तो यहां पर अगर हमने click किया तो यहां पर एक increase हो जाएगा 172 हो जाएगा और impression में भी एक increase हो जाएगा ठीक है तो ऐसे queries में चीज़ें आती हैं किसी ने search किया होगा what rare earth metals are used in solar panels इसको search करने पर जो है हमारे website आई होगी कही ने कहीं और 34 लोगों ने इसको click किया है हमारी website को और जैसे माल लोग ही हो सकता है चोथे पांचवी नमबर पे आई हो तो किसी ने other website को click किया है तो वो impression में तो count ही होगा तो impression में जो है वो count हो गया लेकिन clicks में नहीं हुआ इसलिए impression जो है मैसा इससे ज़्यादा ही मिलेंगे आपको ठीक है अगर click side हमारी search पे कहीने कहीन आई है तो impression में count हो जाता है ठीक है Sir तो ये queries ही एक तरह से keywords का भी काम कर सकती है जिस तरह से जो search कर रहा है उस चीज़ को ज़्यादा implement करना है हाँ हाँ सही करें कभी कभी keyword research जब हम करते हैं तो अगर मारलो हमने एक महीने दो महीने बाद अगर एक महीने तीन महीने work कर लिया है फिर इसके बाद client बोल रहा है कि यार हमें keyword जो है change करने है इन से हमारा business काम आ रहा है सही नहीं आ रहा है मतलब और थोड़ा improve करना है हमें तो हम क्या करते हैं यहां से कुछ ऐसे keywords चूज कर लेते हैं कि जैसे कि उन से impression तो बहुत ज़्यादा आ रहा है मतलब कि भाई impression ज़्यादा आ रहा है तो impression तो उस पर बहुत ज़्यादा आ रहा है मतलब यह keyword बहुत ज़्यादा सर्च हो रहा है लेकिन clicks नहीं आ रहा है हमारे तो हम उसको clicks को बढ़ाने के लिए हम उस keyword का अपना जो है उस keyword के according अपनी website को optimize करेंगे या तो clients हम बोलेंगे कि इस keyword के ऐसे related कोई नया page बनवा ले या फिर हम जो existing page होंगे हमारे उन पर उस keyword को हम add करेंगे मतलब optimize करेंगे ठीक है clear हो गया ना yes sir ठीक है अब हम second क्या देखेंगे pages तो यहाँ पर हमारे जो जितने भी pages हमारे search पर आ रहा है जैसे कोई search करेगा energy requires rare earth जैसे कि अभी queries में आपको एक keyword दिखा होगा न इसी से related तो मतलब कि बहुत सारे लोगों ने यह search किया what rare earth metals are used in solar panel तो इस keyword या query जो भी आप बोलो इसको search करने पर हमारा कौन सा page आ रहा है यह page आ रहा होगा क्योंकि same इसे related यह page है हमारा तो इसलिए इसके clicks भी देखो 801 है और इंप्रेशन भी काफी जादा है 10,373 ठीक है तो यह हमारे pages जो है searches पर आ रहे है first पर यह है सबसे ज़्यादा clicks इस पर लोगों न रहा किया गया है इस पर klik किया गया है फिर हमारे home page पर लोगों ने klik किया है फिर about us page पर मतलब यह सारे pages पर हमारे klik किया गया है इस पर 801 klik सी हुए यह जो data दिखा रहा है में last three months का दिखा रहा है यहां पर आप लोगों दिख रहा होगा ना यहां से हम लोग change भी कर सकते हैं अगर last 30 days का हमें देखना है या फिर इसमें जो है जैसे आप click करेंगे तो इसमें option दे रखा है last 7 days का देखना है 28 days का देखना है 3 months, 6 months, 12 months, sales month जैसे हम report भेशते हैं तो client को जैसे हम report भेशते हैं तो 30 days का भेशते हैं तो हम यहां से custom करके जो भी date हम select करना चाहें तो यहां से 30 days का अपना date जो select कर लेते हैं ठीक है जो Google Search Console में जो report दिखाता है वो लगभग जो है एक दिन पीछे का दिखाता है क्योंकि अभी आज का इसमें नहीं दिखाएगा तो अभी हम जैसे यहां पर end date पर click करेंगे तो जो है मैं यह 14 तक का data दिखाएगा इसमें लेकिन जो accurate data हमारा दिखाता है वो जो है दो दिन पीछे का दिखाता है इसमें 14 का दिखा देता है लेकिन कभी-कभी होता है कि changes हो जाते है मतलब तो इसलिए हम जो है दो दिन पहले का जो है इसमें देख सकते हैं ठीक है clear तो यह हमारे जो है pages आ गए जितने हमारे website pages जो है searches पर आ रहे है और उन पर click हो रहे है या फिर impression आ रहे है उन pages पर तो यह हमारा यहां पर दिखाएगा इसके बाद countries पर जाएंगे country पर हमारा यह हमारा US का project है तो सबसे top पर US ही रहेगा क्योंकि वहां पर जो जो भी लोग click किये होंगे तो वहां पर जो है ज्यादा user होंगे इसके क्योंकि वहां पर इसकी ranking भी अच्छी होगी other countries पर भी होगी ranking लेकिन सबसे अच्छी ranking जो है हमारा US में होगी क्योंकि हम जो है इस पर work कर रहे हैं वो सिर्फ US के लिए प्रमोट कर रहे हैं ठीक है तो ज्यादा तर हमारा promotion कहां हो रहा है United States में ठीक है बाकी other countries से भी clicks आ रहे हैं जिसे Canada से आप देख सकते हैं 64 clicks है last 3 months के और impression भी 2002-2008 है ठीक है इंडिया से भी आ रहे हैं बाकी other countries से मतलब यहां इस इन इन कंट्रियों से हमारा clicks and impression दिखा रहा है डिवाइसस में जाके हम एक बार देखेंगे तो डिवाइसस मेंली तीन ही यूज होते हैं एक तो desktop, mobile and tablet तो desktop से हमारे 1137 clicks आये हैं और इतने impression भी लोगों को ठीक है mobile पे इतने आये ज़्यादा तर लोग हमारा system से ही search कर रहे हैं और open कर रहे है हमारी website ठीक है इसके बाद हम next के हमारा search appearance इसमें क्या के हमारा show हो रहा है एक तो videos हमारे इसमें website पर पढ़े हुए हैं तो वहाँ पर उसमें भी लोग देखते हैं वीडियो हमारे और भी जो content वेगरा ब्लॉग वगए रहे हैं यह सारी चीज़ें देखी जाती है ठीक है dates में आएंगे तो यह date wise दिखाएगा आपको ठीक है 13 जनवरी को 20 clicks हुए है और 954 impression आया है ठीक है तो यह हमारा reports में जैसे हम client को report भेजते हैं तो यह सारी चीज़े हम include कर सकते हैं उसमें ठीक है तो यही चीज़े हमारा उसमें describe किया हुआ है जो हमने यह document बनाया है query, pages, countries, devices, search type, search appearance, dates ठीक है अब आते हैं in the new version of यह हमारा old version का दिखा रहा है इसमें old version का भी दिया हुआ है तो उसमें दिखा रहा है पहले जो हमारा old version था वो इस type से दिखाता था total clicks, total impression, average CTR और average position यह दो चीज़े आपको अभी इसमें नहीं बता है हमने यह है इस पर आप click करोगे तो यह भी दिखाएगा नीचे यहाँ पर यह देखो यहाँ पर CTR आ गया हमारा यहाँ पर position आ गया यहाँ इमिन को sort भी कर सकते हैं यह भी clicks के sort हो रखा है सबसे clicks ज्यादा जिसके होगे जिस query के वो सबसे उपर है ऐसे हम impression से sort कर सकते हैं तो CTR क्या होता है click through rate मत्तब कि हमारा अगर जो है 971 impression है तो हमारा click कितना हुआ है 171 ठीक है कि इस rate से लोगों ने click किया है यहाँ पर यह हमारा दिखाता है पोजीशन क्या दिखाता है हमारा यही दिखाता है जो हम ranking निकालता है ना वही आपा पोजीशन दिखाता है कि जो clear word हमारा जो है वह लिगन हम आपको position जो है अभी clear word search करोगे ov first पह आएगा लिकन हम में कैसे दिखाता है ओवर वर दिखाता है जैसे सारे keyword को average तरह से दिखाता है ठीक है क्योंकि यहां पर हमको लिखा भी है average position तो average जब हम निकाल देंगे तो यह हमें 3.3 दिखाएगा ठीक है तो यह हमें मतलब एकदम correct नहीं दिखाता है क्योंकि चीजें होती रहती है कभी-कभी जैसे ads वेगरा को include कर दोगे आपको यह एक-दो ad अगर आपको मिल जाएंगे तो हो सकता है यहां पर दूसरा या फिर